हेलो भाइयों, इस वीडियो के अंदर अपन यहाँ पर बात करेंगे जो आज के दिन आईपीएल का मैच होगा जो खेला जाएगा गुजरात टाइटंस और पंजाब किंग्स के बीच में। तो इस मैच की मैं आपको पूरी की पूरी जानकारी वीडियो में दूंगा कि कौन सी कंडीशन में कौन से प्लेयर आपके लिए इंपॉर्टेंट रहेंगे, अगर पंजाब पहले बॉलिंग करती है तो किसको लेना है, अगर गुजरात पहले बॉलिंग करती है तो किसको लेना है। पूरी चीजें अपन वीडियो में डिस्कस करेंगे। बस आपको करना कुछ नहीं है, वीडियो जो है अच्छे से समझना है, आपको एक एक चीज यहाँ पर क्लियर हो जाएगी। तो मुकाबला जो है भाई साढ़े सात बजे स्टार्ट होगा और ये होने वाला है आईपीएल का मैच नंबर सत्रह और ये जो है ना बहुत इंपॉर्टेंट मैच होने वाला है दोनों टीमों के लिए। सबसे जरूरी चीज क्या है भाइयों कि इस मैच की जितनी भी लास्ट मोमेंट अपडेट आएंगी सारी की सारी आपको टेलीग्राम चैनल पे मिलेंगी। तो टेलीग्राम चैनल से आपका ज्वाइन होना बहुत जरूरी है। टेलीग्राम चैनल का जो लिंक है एक तो आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, दूसरा comment सेक्शन में भी पहले comment में आपको टेलीग्राम चैनल का जो लिंक है वो टॉप पर पिन किया हुआ मिल जाएगा। तो दोनों जगह से जाकर आप बहुत ही आसानी के साथ टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हो, क्योंकि लास्ट मोमेंट अपडेट सारी की सारी यहीं पर आने वाली है। तो टेलीग्राम चैनल से आपका ज्वाइन होना जरूरी है। अब देखो पिच रिपोर्ट की बात करूं तो मुकाबला जो है ना ये खेला जाएगा Narendra Modi Stadium Ahmedabad में। विकेट जो है बैटिंग सरफेस भी है, लेकिन थोड़ी बहुत यहाँ पर हेल्प रहती है बॉलर्स को, स्पेशली यहाँ पर फास्ट बॉलर्स को थोड़ी बहुत मदद रहती है। कब? जब डेथ में जाते हैं, क्योंकि वहां पर ना विकेट गिरते हैं, बॉल थोड़ा सा फंस के आता है। एक सौ पचास एक सौ अस्सी एवरेज स्कोर है। दो मैच से इस सीजन हुए, एक जीता है बैटिंग फर्स्ट करने वाली टीम ने, एक में चेज हुआ है। और जो दो मुकाबले उसमें क्या हुआ है, फर्स्ट इनिंग में दस विकेट फास्ट को, स्पिनर्स को तीन विकेट है। सेकंड इनिंग में फास्ट को नौ विकेट, स्पिनर्स को तीन विकेट है। तो आप देखोगे ना तो दोनों मैचों में टोटल उन्नीस विकेट मिले हैं फास्ट बॉलर्स को, जबकि स्पिनर्स को छह विकेट मिले। तो थोड़ा सा ज्यादा हेल्प किसको है, फास्ट बॉलर्स को यहाँ पर हेल्प है। टीम न्यूज की बात करूं तो कोई बड़ा कंसर्न है नहीं। दोनों टीमें आपस में तीन मुकाबले के लिए, गुजरात जीती है दो और पंजाब जीती है एक। तो हेड टू हेड में गुजरात का पलड़ा थोड़ा सा भारी है और ये गुजरात का होम ग्राउंड भी है, ये चीज आप ध्यान में रख के चलेगा। अब देखो बात करें यहाँ पर गुजरात की टीम की लास्ट मैच के अंदर क्या प्लेइंग इलेवन रही थी, क्या इनका बैटिंग ऑर्डर था और कौन इंपैक्ट प्लेयर था। तो लास्ट मैच में आए थे शुभमन गिल और रिद्धिमान शाह ने ओपन किया। वन डाउन साई सुदर्शन आए जो कि एज ए इंपैक्ट प्लेयर आए थे। फिर आए डेविड मिलर, विजय शंकर, अजमतुल्ला ओमरजाई, राहुल तेवतिया, राशिद खान, उमेश यादव, मोहित शर्मा, नूर अहमद और दर्शन नालकंडे। तो ये इनकी टीम का लास्ट मैच के अंदर प्लेइंग इलेवन था विद बैटिंग ऑर्डर। अब यहाँ पर ये चीज आप समझो कि कौन कौन ऐसे बोल रहे हैं जो चार ओवर आपको देंगे। तो यहाँ से मोहित शर्मा आपको पूरे चार ओवर देंगे, राशिद खान आपको पूरे चार ओवर देंगे और नूर अहमद आपको पूरे चार ओवर देंगे। तो ये तीन प्लेयर ऐसे हैं जो आपको पूरे चार चार ओवर देंगे। बाकी के जो आठ ओवर बचेंगे ना उसमें से अजमतुल्ला ओमरजाई, उमेश यादव और दर्शन नालकंडे आपको बॉलिंग करवाते हुए नजर आने वाले हैं। अब यहाँ पर इन सभी प्लेयर्स के अपन इसी बैटिंग ऑर्डर के साथ में स्टैट्स भी देखेंगे। दो मैचेस इनकी टीम यहाँ पर खेली है, एक दो सॉरी तीन मैच खेली है, दो तो जीती है और एक मैच इनकी टीम हारी है। तो मतलब अच्छा परफॉर्मेंस है अब तक और इस Venue पर जीटी की टीम अच्छा भी करती है। ओपन कौन करेंगे, शुभमन गिल और उनके साथ में आएंगे रिद्धिमान शाह। तो देखो शुभमन गिल का नाम आप देखो, पहले में इकतीस, फिर आठ, फिर छत्तीस है और इस वेन्यू पर खेलना गिल को वैसे भी बहुत पसंद है। हेड टू हेड में आप देखो पंजाब के खिलाफ ग्यारह मैच में तीन सौ संतानवे है, वेन्यू पर पंद्रह मैच में आठ सौ बासठ रन है, बहुत अच्छा रिकॉर्ड है। रिद्धिमान शाह उन्नीस इक्कीस पच्चीस है, आते ही बहुत ज्यादा शॉट लगाने चले जाते हैं, इस वजह से इनका लगे तो लगे शॉट, अदरवाइज आउट हो जाते हैं। और इस मैच में इनके लिए दिक्कत होने वाली है क्योंकि सामने कौन आएगा, रबाडा, सैम करन और अर्शदीप सिंह जैसे बहुत अच्छे बॉलरों को इनको फेस करना है, तो उतना आसान इनके लिए होने वाला नहीं है। हेड टू हेड में तेरह मैच में दो सौ अठारह, वेन्यू पर सोलह मैच में दो सौ नब्बे है। साई सुदर्शन बहुत अच्छा खेल रहे हैं, पैंतालीस सैंतीस पैंतालीस किया है अब तक। हेड टू हेड में तीन मैच में एक सौ उन्नीस, वेन्यू पर आठ मैच में तीन सौ इकहत्तर है। डेविड मिलर बारह इक्कीस चौवालीस नोट आउट है। अगर इनकी टीम पहले बैटिंग कर रही है तो ज्यादा रखो। हेड टू हेड में तीन मैच में चौंतीस, वेन्यू पर बारह मैच में दो सौ चौसठ है। तो जो पहले चार प्लेयर है ना गुजरात के टीम के, इनमें से मेरे हिसाब से इंपॉर्टेंट है शुभमन गिल इंपॉर्टेंट है और साई सुदर्शन यहाँ से इंपॉर्टेंट है। तो पहले चार में से ये दो प्लेयर मेरे हिसाब से बहुत इंपॉर्टेंट अपने लिए रहने वाले हैं। नेक्स्ट जो प्लेयर है यहाँ पर प्लेइंग इलेवन की उनकी बात करें तो विजय शंकर है, जो कि मेरे हिसाब से उतने खास प्लेयर है नहीं। छह नोट आउट है, बारह है, चौदह नोट आउट है, क्योंकि देखो बॉलिंग करवा नहीं रहे, बैटिंग नीचे करते हैं। हेड टू हेड में पांच मैच में बेहतर जीरो विकेट है, वेन्यू पर नौ मैच में एक सौ पैंतीस है। ओमर जाई ये बॉलर के रूप में ज्यादा अच्छा है और अगर बैटिंग की जरूरत पड़ेगी ना तो नीचे आकर थोड़ी बहुत हिटिंग भी कर लेगा। तीन मैच में आप देख सकते हो तीन विकेट है और बल्ले से सत्रह और ग्यारह, हर मैच में इसने तीन तीन ओवर अपने डाले हैं। यहाँ पर वेन्यू पर दो मैच में सत्रह तीन विकेट है, अच्छा प्लेयर है ये। तेवतिया बॉलिंग करवा नहीं रहा, सिर्फ बैटिंग कर रहा है, बाईस छह नौ बैटिंग है। हेड टू हेड में ग्यारह मैच में एक सौ पैंतीस चार विकेट है, वेन्यू पर पंद्रह मैच में इक्यानवे एक विकेट है। राशिद खान के नाम तीन मैच में तीन विकेट है। हेड टू हेड में पंजाब के खिलाफ बहुत अच्छा रिकॉर्ड है, तेरह मैच बाईस विकेट है और वेन्यू पर बारह मैच में पंद्रह विकेट है। एक चीज और ध्यान में रखना कि जो पंजाब की टीम है ना उसमें स्पिन को उतने अच्छे खेलने वाला प्लेयर है नहीं। जैसे आप देखोगे लिविंगस्टन उतना अच्छा नहीं खेलते, यहाँ पर आप प्रभ सिमरन सिंह भी फंसते हैं स्पिन के सामने, यहाँ से बेरेस्टो फंसते हैं, तो राशिद खान का रोल वैसे भी बहुत बढ़ जाएगा इस मैच में। तो यहाँ पर देखो दो प्लेयर अपन ऑलरेडी रख चुके हैं। अब यहाँ से किसको रखूंगा मैं, मैं रखूंगा ओमर जाई को और यहाँ से मैं रखने वाला हूँ राशिद खान को। तो ये दो प्लेयर, तो टोटल चार प्लेयर अपन रख सकते हैं पहले आठ में से यहाँ पर। अब यहाँ पर जो नेक्स्ट प्लेयर है इनके उमेश यादव आएंगे यहाँ पर नंबर नौ के करीब, जो हर मैच में दो से तीन ओवर डाल रहे हैं, तीन मैच में तीन विकेट है। हेड टू हेड में इक्कीस मैच में चौंतीस विकेट है, वेन्यू पर चार मैच में तीन विकेट है। मोहित शर्मा इस वेन्यू के तो भाई किंग है, तीन मैच में आप देखो छह विकेट है और हेड टू हेड में भी आठ मैच में ग्यारह विकेट है और वेन्यू पर आप रिकॉर्ड देखो ग्यारह मैच में पच्चीस विकेट, बहुत तगड़ा रिकॉर्ड है इस वेन्यू पे। और मोहित शर्मा ज्यादा इंपॉर्टेंट रहेंगे आपके लिए कब, जब गुजरात पहले बॉलिंग करती है। नूर अहमद पहले मैच में एक विकेट है, आईपीएल में तेरह मैच में सोलह विकेट, वेन्यू पर आठ मैच में आठ विकेट है। नालकंडे दो ओवर डाले विकेट लेस थे, हेड टू हेड में एक मैच में दो विकेट, वेन्यू पर एक मैच में जीरो विकेट है। अब देखो मोहित शर्मा को तो दोनों कंडीशन में अपन रखेंगे, लेकिन नूर अहमद को मैं तभी रखूंगा जब इनकी टीम पहले बॉलिंग करेगी, क्योंकि क्या है ना इसको अटैक करने जब जाएंगे ना तो इसको विकेट मिलते हैं अच्छे खासे। तो अभी के लिए मैं ये दो प्लेयर रखूंगा, मतलब टोटल छह प्लेयर में अभी के लिए जीटी की टीम के यहाँ पर रख के चल रहा हूँ। नेक्स्ट जो यहाँ पर आप इनके देख लेंगे बेंच के प्लेयर, ये सब इनके बेंच के प्लेयर है, कोई खेलता है तो स्टेट्स आपको मिल जाएंगे। लास्ट मैच में पावर प्ले के अंदर जो पहले चार ओवर डालते हैं वो डालते हैं ओमरजाई और उमेश यादव, और जो लास्ट के चार ओवर डाले थे वो डाले थे मोहित शर्मा ने। मोहित शर्मा अपने दो ओवर लास्ट चार में जरूर डालते हैं। इसके अलावा दर्शन नालकंडे और राशिद खान यहाँ पर डेथ के अंदर आए थे। तो ये तो बात हो चुकी है गुजरात की टीम की। अब बात कर लेते हैं अपन पंजाब की टीम की कि इनकी टीम का लास्ट मैच के अंदर क्या प्लेइंग इलेवन था, कौन इंपैक्ट प्लेयर आया था। तो ओपन आए थे शिखर धवन, जॉनी बेयरस्टो, प्रभसिमरन सिंह यहाँ पर एज ए इंपैक्ट प्लेयर आए थे। फिर आए थे Jitesh, Liam Livingstone, Sam Curran, Shashank Singh, Harpreet Brar, Harshal Patel, Kagiso Rabada, Rahul Chahar और अर्शदीप सिंह। तो ये इनकी टीम का लास्ट मैच के अंदर प्लेइंग इलेवन था विद बैटिंग ऑर्डर। यहाँ से चार चार ओवर कौन डालेगा, तो रबाड़ा, हर्षल पटेल आपको चार ओवर देंगे। इसके अलावा अर्शदीप सिंह भी मोस्ट लाइकली आपको चार ओवर पूरे देंगे। बाकी के जो आठ ओवर बचेंगे वो डालेंगे यहाँ से सैम करन, इनके अलावा हरप्रीत बरार और यहाँ से राहुल चहर। तो बाकी आठ ओवर ये तीनों मिलके यहाँ पर डालते हुए आपको नजर आने वाले हैं। अब यहाँ पर इन सभी प्लेयर्स के इसी बैटिंग ऑर्डर के साथ में स्टेट्स देखेंगे। पहला मैच पंजाब जरूर जीती, लेकिन उसके बाद में दो लगातार मैच पंजाब की टीम हार चुकी है। ओपन कौन करेगा, शिखर और उनके साथ में आएंगे जॉनी बेयरस्टो। शिखर के नाम बाईस, पैंतालीस, सत्तर, बहुत अच्छा रिकॉर्ड है। हेड टू हेड में तीन मैच में एक सौ पांच, वेन्यू पर पांच मैच में एक सौ अट्ठावन है। जॉनी बेयरस्टो नौ, आठ, बयालीस है। बैटिंग फर्स्ट अगर इनकी टीम करे तो रिस्क ले सकते हो। हेड टू हेड में दो मैच में नौ ही रन है, बहुत गंदा रिकॉर्ड। वेन्यू पर पांच मैच में एक सौ अठारह। प्रभ सिमरन सिंह छब्बीस, पच्चीस, उन्नीस है, मतलब स्टार्ट मिल रहे हैं लेकिन बड़ी पारियां नहीं खेल पा रहा। हेड टू हेड में एक मैच में जीरो रन, वेन्यू पर चार मैच में तिरासी है। जितेश शर्मा नौ, सत्ताईस, छह, उतने खास टच में लगे नहीं है। हेड टू हेड में तीन मैच में अड़तालीस है। तो देखो यहां से मैं पहले दो प्लेयर रखने वाला हूं, शिखर और यहां से जॉनी बेयरस्टो। बाकी मैं इन दो को अभी के लिए टीम में नहीं रखने वाला हूं। नेक्स्ट जो प्लेयर इनके प्लेइंग उनकी उनकी बात करें तो लियाम लिविंगस्टन आएंगे। लियाम लिविंगस्टन के नाम आप देखो हेड टू हेड में दो मैच में चौरानवे, एक विकेट है और यहाँ पर अड़तीस, सत्रह, अट्ठाईस कर चुका है। तीनों मैच में थोड़ा बहुत कंट्रीब्यूशन है, लेकिन इस मैच में मैं इसको क्यों नहीं रखूंगा, क्योंकि सामने आएंगे राशिद खान और उनके साथ में आएंगे नूर अहमद, तो उतना आसान इनके लिए बिल्कुल भी नहीं होने वाला है रन बनाना। ये चीज आप ध्यान में रखना। सैम करन सीवीसी की चॉइस वाला प्लेयर है, क्योंकि नीचे आके बैटिंग भी करता है, कभी कभी प्रमोशन भी मिल जाता है और साथ के साथ ही बॉलिंग भी करवा रहा है। तो तीन मैच में इसके नाम चार विकेट है और बल्ले से तिरसठ, तेईस और जीरो है। हेड टू हेड में एक मैच में बाईस, एक विकेट है, वेन्यू पर पांच मैच में तेईस, दो विकेट है। शशांक सिंह जीरो, इक्कीस, नौ, उतना खास रिकॉर्ड नहीं है, दो मैच में पच्चीस रन है। हरप्रीत बरार है, तीन मैच में यहाँ पर तीन विकेट है, हेड टू हेड में एक मैच में एक विकेट, वेन्यू पर चार मैच में चार विकेट है। तो यहाँ पर देखो दो प्लेयर अपन इनके ऑलरेडी रख चुके हैं। तीसरा जो प्लेयर मैं यहाँ से रखूंगा सैम करन है। आप चाहो तो लियाम लिविंगस्टन को रख सकते हो, लेकिन मैं अभी के लिए ट्राई नहीं करने वाला हूं। अब बात करेंगे इनके जो नेक्स्ट प्लेयर है प्लेइंग उनके उनकी नंबर नौ पर आएंगे हर्षल पटेल। और हर्षल पटेल का सीधा सिंपल रूल है, अगर इनकी टीम पहले बॉलिंग कर रही है सीधे टीम में रख लो, अगर पहले बॉलिंग नहीं कर रही है तो मैं ड्रॉप कर दूंगा। इनके नाम आप देखो तीन मैच में तीन विकेट है, हेड टू हेड में रिकॉर्ड भी बहुत गंदा है, तीन मैच एक विकेट, वेन्यू पर चार मैच में चार विकेट है। तो हर्षल पटेल को मैं उसी कंडीशन में रखूंगा जब इनकी टीम पहले यहाँ पर बॉलिंग करेगी। यहाँ पर रबाड़ा वैसे अपने ओवर डेथ तक डालते भी नहीं है ये। तीन मैच में चार विकेट है, हेड टू हेड में बहुत अच्छा रिकॉर्ड, तीन में सात विकेट, वेन्यू पर तीन मैच में चार विकेट है। राहुल चहर तीन मैच में दो विकेट है, हेड टू हेड में तीन मैच में एक विकेट, वेन्यू पर दो मैच में दो विकेट है। अर्शदीप सिंह तीन मैच में चार विकेट, हेड टू हेड में तीन मैच में दो विकेट, वेन्यू पर चार मैच में पांच विकेट है। अर्शदीप सिंह भी बॉलिंग फर्स्ट में ज्यादा इंपॉर्टेंट रहेंगे। अभी के लिए मैं यहाँ से सिर्फ रखने वाला हूँ कगिसो रबाडा को। अर्शदीप को भी आप चाहो तो बिल्कुल रख सकते हो, लेकिन मैं अभी के लिए सिर्फ रबाडा को रखूंगा। हर्षल पटेल को अपन कब रखेंगे मैं आपको समझा चुका हूँ। अब यहाँ पर अपन देख लेंगे इनके बेंच के प्लेयर्स के स्टेट्स और स्टार्टिंग के टॉस। तो ये सब इनके बेंच के प्लेयर्स के स्टेट्स से कोई खेलता है तो स्टेट्स आपको मिल जाएंगे। लास्ट मैच के अंदर स्टार्टिंग ओवर कौन ने ला रहे थे? अर्शदीप सिंह, रबाडा और सैम करन ने। और डेथ के अंदर यहाँ पर बॉलिंग करवाने आए थे हर्षल पटेल और सैम करन। सीधी बात है भाई, हर्षल पटेल को रखोगे क्यों? क्योंकि डेथ में आता है, अदरवाइज मत रखना अगर इनकी टीम बाद में बॉलिंग कर रही है तो। अब यहाँ पर एनालिसिस वाला पार्ट हो चुका है कंप्लीट। नेक्स्ट स्लाइड में आपको डेमो टीम भी मिल जाएगा, लेकिन उससे पहले टेलीग्राम चैनल से जुड़ना आपका बहुत ही ज्यादा जरूरी है, क्योंकि लास्ट मोमेंट अपडेट मैंने आपको समझाया ना टॉस कितना जरूरी है, तो वो सब चीजें टेलीग्राम चैनल पे आपको पता चलेंगी। टेलीग्राम चैनल का लिंक एक तो इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, दूसरा पहले comment में भी आपको टॉप पर पिन किया हुआ मिल जाएगा, तो जल्दी से जाकर आपको ज्वाइन कर लेना है। डेमो टीम की बात कर लेंगे अब। तो डेमो टीम में मैंने फिलहाल के लिए विकेट कीपिंग सेक्शन से रख रहा हूँ जॉनी बेयरस्टो, रिद्धिमान शाह, यहाँ से रख रहा हूँ गिल, शिखर धवन, साई सुदर्शन, यहाँ से सैम करन, अजमतुल्लाह उमरजाई, यहाँ से राशिद खान, मोहित शर्मा, रबाडा और नूर अहमद। एक चीज आप ध्यान से समझो, यहाँ पे आप अगर रिद्धिमान शाह को ड्रॉप करोगे ना तो आप यहाँ पर अर्शदीप सिंह को रख सकते हो, क्योंकि फिर यहाँ पर अपन मान के चल रहे हैं कि अर्शदीप इनको आउट कर लेगा, तो दोनों में से किसी एक को रखेंगे। और हर्षल पटेल को कब रखेंगे ये भी मैं आपको समझा चुका हूं, जब यहाँ पर पहले बॉलिंग करेगी पंजाब की टीम। लेकिन फिलहाल के लिए मेरी यही टीम है, कैप्टन सैम करन है, वाइस कैप्टन गिल है। बाकी फाइनल अपडेट टॉस पर डिपेंड करेंगी, जो कि टेलीग्राम चैनल पे मिलेंगी। लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है। वीडियो लास्ट तक देखने के लिए धन्यवाद।